Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए आज स्टार्ट कर रहे हैं एक नए टॉपिक की जिसका नाम है limit involving greatest integer function. तो आजकल एग्जाम्स में जो लिमिट के क्वेश्चन आते हैं वो थोड़े सिंपल नहीं है, उनमें कहीं GREATESTINTEGERFUNCTION कहीं इन्वॉल्व रहेगा, कहीं लॉगरिथमिक फंक्शन इन्वॉल्व रहेगा। तो आज हम यहाँ पे सीखेंगे कि GREATESTINTEGER वाले या लॉगरिथमिक फंक्शन वाले जो लिमिट के क्वेश्चंस होंगे उनको हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन मैं उठाता हूँ। बट क्वेश्चन के पहले मैं आपको बता देता हूँ कि GREATESTINTEGERFUNCTION का सिंबल ये हुआ करता है, और बाकी बेसिक थ्योरी तो आप GREATESTINTEGER की जानते ही होंगे कि GREATESTINTEGER जो होता है किसी भी फंक्शन को, एग्जांपल जैसे 1.1 लिखा है तो उसके जस्ट पिछले वाले इंटीजर पे ये ब्रेक करता है। ओके, तो ये जो पिछले वाले नंबर पे ब्रेक किया करता है GREATESTINTEGERFUNCTION। और अगर आपके पास नेगेटिव नंबर है तो वो जो है वो भी जो उसके पास वाला पीछे वाला इंटीजर रहता है उस पर ब्रेक किया करता है। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास माइनस वन पॉइंट फाइव है तो इसको किस पे ब्रेक करेगा, ये माइनस टू पे ब्रेक करेगा। चलिए ये सारी बातें तो आप जानते होंगे, मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको एडवांस लेवल में बताने जा रहा हूँ चीज़ें, तो उसके लिए यहाँ पर अपन आए हैं। तो चलिए देखिए पहला क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, आपको लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करनी है, limit x tends to two minus, okay, और GREATESTINTEGER के अंदर लिखा हुआ है sine of x square minus four upon x minus two. ये क्वेश्चन दिया गया, sine of x square minus four upon x plus two है, माइनस टू नहीं है, इसको एक्स प्लस टू कर लो। ओके चलो प्लस टू कर दिया मैंने। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो लिमिट है, तो लिमिट कहती है, सपोर्ट करती है, जो काटा कुटी आप कर सकते हो कर दो, है ना। लिमिट जो है फैक्टराइजेशन का सपोर्ट करती है। तो अपन क्या करते हैं, GREATESTINTEGER यहाँ पे है साइन, और ये एक्स स्क्वायर माइनस फोर को एक्स माइनस टू और एक्स प्लस टू और अपॉन में कितना आ गया एक्स प्लस टू। तो ये एक्स प्लस टू से एक्स प्लस टू कैंसिल हो गया, आपके पास limit x tends to two minus बच गया और ब्रैकेट के अंदर कितना बचा आपके पास में sine of x minus two, okay केवल इतना बचा हुआ है। अब देखिए आप क्या पुट करेंगे, let x equal to two minus h, if x is tending towards two then h is tending towards zero. अब लिमिट को आपको सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि लेफ्ट है ये, तो आप लगा सकते हैं limit h is tending towards zero, okay, and sine of GREATESTINTEGER तो लग गया है, x की जगह कितना two minus h minus two, ठीक है, टू से टू कैंसिल हो गया। अब देखिए जलवा शुरू हो रहा है यहाँ पे GREATESTINTEGER का, यहाँ थोड़े सा आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा। आपके पास साइन ऑफ माइनस एच आपने पुट कर दिया, आप जानते हैं limit h tends to zero, आपके पास साइन ऑफ माइनस एच कितना हो जाएगा, माइनस साइन एच हो जाएगा, ओके।
अब अगर आप यहाँ पे माइनस साइन एच है, अगर आप यहाँ पे एच की जगह ज़ीरो पुट कर दें साइन, क्योंकि लिमिट है, देखिए limit h tends to zero का मतलब टर्म क्या आया, मैं पहले टर्म को ले चलता हूँ थोड़ा सा, फिर उसके बाद इसके बारे में हम लोग डिटेल में आपसे बात करेंगे। चलिए आगे ले नेक्स्ट पेज में लेके चलते हैं आपको। ये देखिए हम यहाँ तक आकर के रुके हुए थे, ठीक ना। अब देखिए आपके पास क्या कह रहा है, h tends to zero, h tend to zero का मतलब h equals to zero नहीं होता है, h tends to zero का मतलब होता है जीरो के थोड़ा आगे या जीरो के थोड़ा पीछे। तो अगर आप जीरो के थोड़ा आगे या जीरो के थोड़ा पीछे ही वैल्यू रखेंगे तो साइन एच जो हुआ करता है, if h is tend to zero this means sine h is also जो होता है टेंड टू जीरो होता है। ओके, टेंड टू जीरो मतलब आप ये समझ सकते हो कि इसकी जो वैल्यू होगी साइन एच की एग्जैक्टली जीरो नहीं होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी जीरो पॉइंट जीरो जीरो, मतलब साइन एच जो आप लिख सकते हो एक्चुअली वो होगा कितना zero point zero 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 zero. मैं कहता हूँ कितने भी जीरो होंगे लास्ट में वन आएगा, मतलब जीरो नहीं होगा, जीरो से थोड़ा अलग होगा, हल्का सा जीरो की तरफ जाएगा बट जीरो नहीं होगा। तो आपके पास ये क्या हो गया, आपके पास ये कितना हो गया देखा जाए तो आपके पास ये बन गया limit h tends to zero, okay, और ये है minus zero point zero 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 zero, और कितने भी जीरो हैं लास्ट में तो वन ही आएगा ना। तो मतलब ये आपके पास में ये जो वैल्यू है ये नॉन जीरो है, है ना, ये वैल्यू जो है वो नॉन जीरो रहेगी और नॉन जीरो रहेगी बट कितनी रहेगी, जीरो से थोड़ा सा ज़्यादा, ओके, नॉन जीरो और जीरो से थोड़ा सा ज़्यादा। तो जब जीरो से थोड़ा सा ज़्यादा है तो नेगेटिव लगाओगे तो इसका ही आ जाएगा minus zero point zero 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 something, last में वन आ जाएगा। इसको आप ग्रेटेस्ट इंटीजर लोगे तो इसका आंसर कितना आएगा, माइनस वन आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो क्वेश्चन आया था आपके पास में limit x tends to two के पीछे, ओके, और sine of x square minus four, sine of x square minus four upon में कितना था आपके पास में एक्स प्लस टू था ना, हाँ एक्स प्लस टू, इसकी वैल्यू कितनी आएगी माइनस का वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, चलिए करके दिखाइए क्वेश्चन। ओके, आपके पास क्वेश्चन है limit x tends to zero, okay, sine of pi minus x. चलिए sine of pi minus x, आपको इसको लिमिट की वैल्यू मेरे को निकालनी है, निकालिए जल्दी से। चलिए देखिए अगला जो क्वेश्चन है आपके पास में ये लिखा है लिमिट, मैंने बताई दी आपको ये क्वेश्चन करना है। तो देखिए कैसे कैसे करेंगे limit x tends to zero. अगर कभी भी आपको कोई greatestintegerfunction मिलता है तो उस पर आपको लेफ्ट भी निकालना और राइट भी निकालना, क्योंकि पर्टिकुलर पॉइंट पर greatestintegerfunction लेफ्ट पर और राइट पर अलग अलग वैल्यू दे सकता है ना। जैसे जीरो के आगे और जीरो के पीछे इसकी अलग अलग वैल्यू मिलती है इंटीजर की, इसलिए दोनों आपको राइट और लेफ्ट निकालनी पड़ेगी। तो पहले मैं राइट निकालता हूँ, limit h tends to zero, sine of pi minus x की जगह कितना जीरो प्लस एच, तो कितना हो जाएगा pi minus h, sine pi minus h equal to कितना होता है साइन एच होता है। और साइन एच जो होगा अभी अभी मैंने बताया पिछले क्वेश्चन में कितना जाएगा साइन जीरो, साइन जीरो मतलब कि जीरो के आसपास, और क्योंकि यहाँ पर आपके पास साइन ऑफ़ एच है ना, पाई माइनस एच है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पाई माइनस एच है यहाँ पे, तो यहाँ पे ज़ीरो से थोड़ा सा आसपास तो आएगा, ज़ीरो पॉइंट समथिंग आएगा, और आपके पास यहाँ पे जो लिमिट बनेगी ये लेफ्ट नहीं है बेटा, थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ पे मेरे से, है ना। तो यहाँ पे ये जो लिमिट साइन ऑफ़ एच कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, मैं कहता हूँ zero point zero zero one, zero point zero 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 one, तो इसका आंसर कितना निकलेगा, जीरो निकलेगा। ओके, मतलब ये आर एच एल थी ना, मैंने एल एच एल सोच के गलती कर दी। चलिए अब देखिए एल एच एल करते हैं, एल एच एल कितनी आ जाएगी, देखिए एल एच एल कितना आ जाएगा आपके पास में, एल एच एल आपके पास में आ जाएगा sine of pi minus zero minus h. देखिए यहाँ पे sine of pi minus zero minus h, क्योंकि एच एक्स की जगह में क्या रखते हैं आप, जीरो माइनस एच पुट करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा pi plus h. Sine pi plus h कितना होता है, माइनस साइन एच। अब ये देखिए माइनस साइन एच आपको कितना प्रोड्यूस करेगा, जीरो के पास में प्रोड्यूस करेगा, और एक माइनस लगा मतलब मॉड में, सॉरी बॉक्स के अंदर zero point zero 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 one, जो कि किसको जनरेट करेगा, जो कि माइनस वन को जनरेट करेगा। गलती से जीरो लिख दिया था, तो आपके पास में आर एच एल कितनी आ रही है जीरो, और एल एच एल कितनी आ रही है माइनस वन। तो अगेन यहाँ पर जो लिमिट है एग्जिस्ट नहीं करेगी, ठीक ना। तो यहाँ पे लिमिट जो होगी एग्जिस्ट नहीं करेगी। डन। चलिए देखिए अगले क्वेश्चन को करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपके लिए दिया जा रहा है यहाँ पे कि limit x tends to one minus, मतलब वन के पीछे, मतलब वन पर आपको लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है of the function greatest integer. आपके पास जो function दिया गया कितना दिया गया, साइन इनवर्स ऑफ एक्स। तो चलिए देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो आप देखिए आपके पास क्या पुट करना आपको, h limit h tends to zero sine inverse one minus h, ये पुट कर देंगे। अब देखो आप ये समझो कि वन पर जो वैल्यू मिलती थी, वन पर वैल्यू क्या मिलती थी, pi by two. Okay, one पर वैल्यू क्या मिलेगी, पाई बाई टू। अगर आप वन से थोड़ा सा कम यदि लेंगे तो वन माइनस एच पर, मतलब वन से थोड़े कम पर, ये देखो ये वन है, वन माइनस एच का एक्स यहाँ पे आएगा और इस पर जो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो पाई बाई टू से थोड़ा सा कम आएगी। पाई बाई टू कितना होता है, वन पॉइंट फाइव एट के समथिंग होता है, तो वन पॉइंट फाइव एट से थोड़ा सा कम मतलब वन पॉइंट फाइव सेवन मान लो, और वन पॉइंट फाइव सेवन का जो GREATEST INTEGER आएगा किस पे टूटेगा, वन पे ही टूटेगा। तो इस तरीके से limit x tends to one minus sine inverse x की जो वैल्यू कितनी हो रही है, इसकी वैल्यू आ रही है वन। ओके डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ईजी है, आपको फाइंड करना है limit x tends to infinity tan inverse x. Okay, infinity पर। अब देखिए इन्फिनिटी के आगे और पीछे, देखिए पीछे तो हो सकता है इन्फिनिटी के आप पीछे यदि जाएँगे तो, तो देखिए चांसेस बनते हैं, बट आगे तो इन्फिनिटी के इन्फिनिटी होता है, इसलिए इन्फिनिटी पर राइट हैंड लिमिट की बात नहीं उठती है, ठीक है। अब देखिए टेन इनवर्स एक्स है, अगर आप इन्फिनिटी पर बोला गया तो देखिए ग्राफ मैंने बना दिया, इससे आपको ग्राफ समझ आ गया। देखिए इन्फिनिटी पर इसकी वैल्यू कितनी मिलती है, पाई बाई टू मिलती है। अगर मैं इन्फिनिटी के थोड़ा नीचे चलता हूँ तो वैल्यू आपकी कितनी आएगी, वन पॉइंट फाइव सेवन ही मान लीजिए। ओके, तो मतलब पाई बाई टू से थोड़ा सा कम, और पाई बाई टू से थोड़ा सा कम यानी कि लगभग वन पॉइंट फाइव सेवन भी अगर मान के चलते तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। इस तरीके से limit x tends to infinity tan inverse x की वैल्यू कितनी आएगी, डायरेक्टली आपको वन ये बननी चाहिए। डन।
चलिए देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारे पास में, अगला क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है limit x tends to zero sine inverse greatest integer of x. तो इसको समझने के लिए सबसे, सॉरी GREATEST INTEGER नहीं है, यहाँ पर ये FRACTIONAL PART लगा हुआ है। तो पहले मैं आपको FRACTIONAL PART बताऊंगा कि FRACTIONAL PART की वर्किंग कैसे होती है। जैसे आप जानते हैं कि जो FRACTIONAL PART of x क्या होता है, that is equal to original number minus greatest integer of x. तो यहाँ पर हम दो चीज़ें देखेंगे, एक, अ, FRACTIONAL PART of plus h और एक FRACTIONAL PART of minus h. तो FRACTIONAL PART of plus h कितना बनेगा, that is equal to h minus greatest integer of h. और जो एच होता है वो क्या होता है, देखिए एग्जैक्टली जीरो के इक्वल तो होता नहीं, क्योंकि हम लिखते हैं क्या एच टेंड्स टू जीरो, तो एच जो होता है zero point zero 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 up to one हुआ करता है। तो इस तरीके से यदि मैं पुट कर दूंगा तो कितना आ जाएगा, FRACTIONAL PART of h equal to जो भी एच होगा वो नंबर माइनस ऑफ जीरो, ओके, क्योंकि इसका GREATEST INTEGER का तो कितना आएगा, जीरो आएगा, तो इसका आंसर कितना बचेगा, एच। तो याद रखिएगा कि लिमिट मतलब राइट हैंड लिमिट के लिए जो आपके पास जो एच का, उम, FRACTIONAL PART बचता है, ओके, राइट हैंड लिमिट के लिए जो एच का FRACTIONAL PART बचता है वो कितना बचता है अपने पास में, एच बचता है, ठीक है ना। राइट हैंड लिमिट के लिए जो FRACTIONAL PART of h निकले वो कितना एच निकलेगा। चलिए अब देखते हैं माइनस ऑफ एच का FRACTIONAL PART कितना होगा, माइनस ऑफ एच जो कि खुद में निगेटिव नंबर आएगा माइनस ऑफ एच का, तो, अ, माइनस ऑफ एच का FRACTIONAL PART कितना निकलेगा, तो अभी मैंने बताया minus of h minus greatest integer of minus h. तो ये जो वैल्यू देगी GREATEST INTEGER कितनी देगी, minus zero point zero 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 up to one, जो कि आपका GREATEST INTEGER कितना तोड़ेगी, माइनस वन, है ना। माइनस ऑफ एच जो है वो किस पे आपको ब्रेक करेगी, माइनस वन पे। यहाँ पे मुझे ऐसा नहीं लिखना चाहिए, इसको मैं सही कर दूँ थोड़ा सा, है ना, यहाँ पे माइनस ऑफ वन ऐसा होना चाहिए, ठीक है ना। तो माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस वन, तो ये कितना टूट जाएगा, ये टूटेगा अपने पास minus h plus one. So इस तरीके से अब चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो आपके पास दिया गया है limit x tends to zero sine inverse x. तो चलिए लेफ्ट और राइट दोनों लगाएंगे, तो लिमिट सबसे पहले राइट लगाता हूँ, तो, सॉरी लेफ्ट लगाता हूँ सबसे पहले, तो limit h tends to zero sine inverse कितना है, देखिए एच एक्स की जगह कितना है आपके पास में, एक्स की जगह मैं पुट कर दूंगा जीरो माइनस एच का FRACTIONAL PART, जो कि माइनस एच का FRACTIONAL PART बन जाएगा। और माइनस एच का FRACTIONAL PART अभी आपको मैंने पढ़ाया कितना होता है, वन माइनस एच कह लो या minus of h plus one कह लो। तो मैंने यहाँ पे वन माइनस एच पुट कर दिया, ओके। एच की वैल्यू जीरो डालने पर देखिए कितना आ जाएगा, sine inverse one that is equal to कितनी, पाई बाई टू, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट इसकी कितनी आ चुकी है, पाई बाई टू। अब निकालते हैं राइट हैंड लिमिट। तो राइट हैंड लिमिट मैंने आपको बताया था कि जो GREATEST INTEGER हुआ करता है वो किसके इक्वल होता है, एच के इक्वल होता है। तो sine inverse greatest sorry FRACTIONAL PART of x, फिर से मैं ग्रेटेस्ट बोल गया था शायद यहाँ पे, फिर से बता देता हूँ। देखिए राइट, आपके पास जो एच हुआ करता है, ओके, वो किसके इक्वल होता है, एच के लिए। अगर आप राइट हैंड लिमिट पे इसको ऑब्जर्व कर रहे होते हो तो एच जो हुआ है क्या हुआ करता है, एच इक्वल्स टू एच हो जाया करता है, ठीक है ना। क्योंकि वो कैसे करते हैं ये सब मैंने पीछे कर दिया, ये देख लो आप एच इक्वल टू एच कैसे होता है, दोबारा नहीं बताऊंगा, सीधे क्वेश्चन पे आते हैं। तो sine inverse great, sine inverse FRACTIONAL PART of x है, तो limit h tends to zero sine inverse, है ना, अपन राइट हैंड लिमिट चला रहे हैं इसलिए यहाँ पे क्या रखेंगे, जीरो प्लस एच रखेंगे। Zero plus h equal to कितना हो जाएगा, FRACTIONAL PART of h. और अभी मैंने बताया FRACTIONAL PART of h किसके इक्वल होता है, ये h के इक्वल होता है। तो इतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ मैंने पूरा सॉल्व कर दिया। सीधे साइन इनवर्स कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा, और इसकी वैल्यू ज़ीरो डाल दोगे, sine inverse zero equal to zero. तो क्लियर दिख रहा है कि जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो राइट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है, इसलिए यहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। सो इट इज़ डन. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है limit x tends to k greatest integer of k minus x, okay, plus greatest integer of x minus k minus x, okay, where k belongs to integer, जहाँ पे के क्या है, इंटीजर है, आपको सॉल्व करना है। चलिए कैसे सॉल्व करते हैं देखिए, तो मैं डायरेक्टली राइट हैंड लिमिट निकालूंगा तो limit h tends to zero और यहाँ पे के है और एक्स की जगह कितना रख दूंगा, के प्लस एच, क्योंकि right hand limit k plus h ही हो गया, और ये कितना हो गया k plus h minus of x की जगह k plus h minus of k, ये पहले वाला पार्ट है इतना, ओके, इतना सा पार्ट है, और माइनस ऑफ एक्स मतलब कि कितना हो गया minus of k plus h. चलिए अब इसको मैं सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, ये एक बड़ा ब्रैकेट यहाँ मैंने बाहर लगा दिया, ओके। चलिए अब इसको मैं सिंप्लीफाई कर दिया कि इस के से के कैंसिल हो गया, कितना बचा माइनस एच, और के से के कैंसिल हो गया बचा प्लस एच, और कितना है minus of k plus h. अब क्या है limit h tends to zero चल रही है, तो देखिए माइनस ऑफ जीरो का जो ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना बनेगा वो माइनस वन बनेगा, एच का जीरो बन जाएगा और ये हो जाएगा माइनस के, और एच डायरेक्टली पुट कर दिया कितना हो गया जीरो हो गया, तो इसका सॉल्व करने पर आंसर कितना हो गया माइनस वन माइनस का के। इसी तरीके से आप इसका एल एच एल निकाल लीजिए, यहाँ मैंने आर एच एल निकाला है, आप जो है एल एच एल निकाल सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से, ठीक है ना। और वो भी आपके पास कितना आएगा माइनस वन माइनस के ही आएगा अगर, तो लिमिट क्या कर जाएगी एग्जिस्ट कर जाएगी। और एक तो ये तरीका हो गया। अब चलिए मैं इसके बाद आपको कुछ रूल्स लिखा देता हूँ, उस रूल्स की मदद से भी आप जो है greatestintegerfunction को सॉल्व कर सकते हो। पहला रूल आप लिखो, अगर आपके पास में greatestintegerfunction x plus k है, ओके, तो क्या करना है आपको, आपको करना है x का ग्रेटेस्ट इंटीजर करना और k क्या आ जाएगा बाहर आ जाएगा, ठीक ना। जैसे आपके पास में x प्लस के है तो आपको केवल x का ग्रेटेस्ट इंटीजर करना है और k आपके पास में कितना आ जाएगा बाहर आ जाएगा। चलिए जैसे आप इसको समझ सकते हैं, जैसे कि आपके पास में मान लो कितना लिखा है 19.5, ठीक ना, तो नाइन, इसको ऐसे भी समझ सकते हो 19.5 का ग्रेटेस्ट इंटीजर डायरेक्टली कितना होता है 19 ही होता है। अब इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि greatest integer of 19 plus greatest integer of 0.5 that is equal to 19 plus 0 equal to कितना आएगा 19 आएगा, ओके। तो क्या प्रॉपर्टी बन गई कि अगर आपके पास x प्लस ग्रेटेस्ट कोई कांस्टेंट k है तो that is equal to greatest integer of x plus कितना हो गया k हो गया। दूसरी प्रॉपर्टी और लिख लीजिए, दूसरी प्रॉपर्टी क्या हुआ करती है, दूसरी प्रॉपर्टी होती कि अगर आपके पास greatest integer x plus greatest integer minus x है, okay, greatest integer x plus greatest integer minus x है, तो आपके पास अगर x is integer, x belongs to क्या है इंटीजर है, तो आपके पास जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। आपके पास आंसर कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। और अगर x not belongs to integer, x आपके पास इंटीजर नहीं है, तो आंसर कितना आएगा आपके पास में, माइनस वन आएगा। आपके पास में आंसर कितना आएगा, माइनस वन में आएगा। चलिए अब इन दोनों प्रॉपर्टी का यूज़ करके भी हम जो ये जो क्वेश्चन है वो हम बना सकते हैं। देखिए कैसे बना सकते हैं। इसके पहले जो अपने क्वेश्चन करवाया आपको वो इन दो प्रॉपर्टी का यूज़ करके भी मैं कर सकता हूँ। जैसे आपके पास में है limit x tends to k लिखा हुआ है, limit x tends to k, okay, greatest integer k minus x ये हो गया है, ओके, और प्लस कितना है यहाँ पे आ गया है एक्स माइनस के और माइनस का कितना हो गया एक्स हो गया। आइए देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं आपके पास में। तो limit x tends to k है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए अभी मैंने बताया आपको कि अगर GREATEST INTEGER कांस्टेंट हो प्लस एक्स हो या कांस्टेंट माइनस एक्स हो तो आप के को अलग कर दीजिए और प्लस माइनस GREATEST INTEGER आप मतलब कि प्लस करके माइनस एक्स ऐसा कुछ कर दीजिए, ठीक है ना। मतलब अगर ऐसा मतलब दो पार्ट में मैं इसको लिखाऊंगा तब आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। अगर k प्लस एक्स है तो आपके पास क्या आ जाएगा, k plus greatest integer x, और अगर आपके पास में k माइनस एक्स है तो आप लिखिए इसको कितना, k plus greatest integer of minus x, इस तरीके से, ठीक है ना। तो चलिए देखिए यहाँ पे k माइनस एक्स का GREATEST INTEGER लेना है आपको, तो कैसे लिख सकते हो आप, यहाँ पे लिख सकते हो k minus greatest integer of कितना, k plus greatest integer of minus x, ऐसा लिख सकते हो, k plus greatest integer of minus x plus x minus k है, x माइनस के तो अभी मैंने बताया आपको कैसे लिखोगे आप इसको, इसको आप लिखोगे GREATEST INTEGER of x और अगला क्या है कांस्टेंट माइनस के है ना, तो माइनस के बाहर आ जाएगा क्योंकि उसके अप्लाई होगा माइनस का एक्स। चलो देखो के से के माइनस के क्या हो गया कैंसिल, और आपके पास आ गया GREATEST INTEGER x और GREATEST INTEGER minus x. Okay, आपको पता है कि आपके पास में if x tends to k है तो आप क्या लिखते हैं x equals to k plus h, ठीक है ना। और यहाँ पे चलो खैर अब ऐसा मत करो कि उसको एच टेंड्स टू में करो, डायरेक्टली आप यहाँ पे के डाल दो। तो देखो यदि आप यहाँ पे के डालते हो तो यहाँ पे कितना आएगा आपके पास में, अगर x टेंड्स टू के है मतलब x k के इक्वल नहीं है, टेंड्स टू के है, तो अगर आप यहाँ पे माइनस ऑफ के डालते हैं, ओके, यहाँ पे आप क्या डालते हैं माइनस ऑफ के डालते हैं। देखिए तो कैसा आएगा आपके पास में, मैं आपको बता देता हूँ। ओके ओके देखिए यहाँ पे ये प्रॉपर्टी और कुछ नहीं लगेगी। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक रिजल्ट लिखाया था कि greatest integer of x plus greatest integer of minus x, ये देखिए ये प्रॉपर्टी लगनी है यहाँ पे, GREATEST INTEGER of x और greatest integer of minus x कितना होता है यहाँ पे आपको मैंने बताया कि greatest integer of x plus greatest integer of minus x, एक सेकेंड, हाँ ये थी प्रॉपर्टी कि greatest integer of x plus greatest integer of minus, तो यहाँ पे यही तो प्रॉपर्टी लग रही ना, ये कितना हो जाएगा वन, और यहाँ पे एक्स की जगह वैल्यू कितनी आ जाएगी वन की जगह एक्स की जगह के आ जाएगी, तो आंसर इसका कितना आ गया वन माइनस के। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। दो मेथड मैंने बता दिए हैं, एक तो डायरेक्टली प्रॉपर्टी बेस्ड वाली मेथड मैंने बता दी है, दूसरी मैंने आपको इस तरीके से बता दी है। अगर आप इससे करते हैं तो मेरे ख्याल से आपका टाइम जो है थोड़ा सा बच जाएगा, क्योंकि इसमें आपको रिजल्ट्स जो हैं लगभग याद हैं। ओके, कौन कौन से रिजल्ट्स मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है और ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस एक्स है तो डायरेक्टली कितना आता है, अगर इंटीजर्स होंगे दोनों तो जीरो आएगा, और अगर इंटीजर्स नहीं है तो आपके पास कितना आएगा, वन आएगा, ठीक है ना। अगर आपके पास इंटीजर्स होंगे दोनों, है ना, इंटीजर्स अगर आपके पास में दोनों हो जाएंगे, ये लिखा हुआ था ना, अगर आपके पास में दोनों इंटीजर्स हो जाएंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। जैसे ये देखिए जीरो लिखी हुई है, बट अगर आपके पास दोनों इंटीजर्स नहीं है तो आपके पास वैल्यू कितनी आएगी, माइनस वन। अब आपको यहाँ पे एक्स टेंड्स टू के इंटीजर पुट नहीं करना है, के के इक्वल तो नहीं है ना, के से थोड़ा कम या ज़्यादा है, मतलब फ्रैक्शनल नंबर होंगे, तो इसलिए यहाँ पर वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है। तो काफ़ी चीज़ों को यहाँ पे ध्यान रखना पड़ रहा है। This is done. चलिए देखिए अगला कंसेप्ट है properties of the fractional part function. Properties of the fractional part function में देखिए प्रॉपर्टी लिखिए कि अगर आपके पास में FRACTIONAL PART of x है और FRACTIONAL PART of minus x है तो इसके दो वैल्यूज पॉसिबल हैं। एक, if x is equal to integer then their sum equal to zero, if x is not equal to integer their sum is equal to plus one. Okay, और एक और प्रॉपर्टी लिखिए कि if x plus के, जहाँ पे के क्या है, के इंटीजर है, ओके, के बिलोंग्स टू इंटीजर, तो उसका FRACTIONAL PART टोटल कितना आएगा, FRACTIONAL PART of x आएगा। एग्जाम्पल के लिए 1.57 है, इसको लिख सकते हो 1 प्लस 0.57, इसका जो FRACTIONAL PART आएगा कितना आएगा, 0.57 ही आएगा। चलिए इसी कंसेप्ट पर बेस अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ईजी है। Limit x tends to k FRACTIONAL PART of k minus x FRACTIONAL PART of x minus k. तो अभी मैंने बताया था के माइनस एक्स का FRACTIONAL PART डायरेक्टली कितना निकलेगा, FRACTIONAL PART of k minus x है ना, तो इसका डायरेक्टली क्या निकलेगा, माइनस ऑफ एक्स निकलेगा, ठीक है ना, FRACTIONAL PART of minus of x. और के प्लस एक्स का जो FRACTIONAL PART निकलेगा वो निकलेगा that is equal to plus of x. And minus x और प्लस एक्स जो है अगर इंटीजर नहीं है और एक्स टेंड्स टू के है जो कि इंटीग्रल वैल्यू नहीं होगी, ओके, तो इसलिए इसका आंसर कितना हो जाएगा one. So correct answer equal to one, done. चलिए अब एक और वंडरफुल कंसेप्ट की ओर चलते हैं। उस कंसेप्ट को आप लोग नोट कर लीजिए कि देखिए आपके पास जो एक कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जैसे ये क्वेश्चन आ गया आपके पास में, limit x tends to zero, आपके पास क्वेश्चन है sine x upon x, okay, या आपके पास इस तरीके का क्वेश्चन है limit x tends to zero है, ओके, आपके पास है एक्स अपॉन टेन एक्स या टेन एक्स अपॉन एक्स, इस टाइप के क्वेश्चन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करते हैं, देखिए इसके लिए कंसेप्ट बना लीजिए आप लोग। इसमें ये रूल चला करता है कि साइन एक्स की वैल्यू जो होती है वो हमेशा एक्स से कम होती है। साइन एक्स की वैल्यू जो होती है हमेशा एक्स से क्या होती है, कम होती है। और ये जो एक्स होता है ये टेन एक्स से कम हुआ करता है, एक्स जो होता है मतलब टेन एक्स से कम हुआ करता है, ओके।
तो इसको कैसे समझेंगे, कब होता है ये, जब x की वैल्यू जीरो से लेकर के pi by two, okay, zero से लेकर के पाई बाई टू में जो साइन एक्स हुआ करता है, है ना, वो छोटा होता है x से और टेन एक्स जो होता है वो बड़ा होता है। इसके अपोजिट अगर आप बात करते हैं कि x की value minus pi by two से लेके zero, okay, minus pi by two से लेके ज़ीरो, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो होता है टेन एक्स जो होता है एक्स से छोटा होता है और सबसे बड़ा क्या हुआ करता है यहाँ पे साइन एक्स होता है। ओके, तो दोनों को आप ये आइडेंटिटी या जो भी कह लो इसको, इसको आप याद कर लो, इससे कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, इससे जो क्वेश्चन बनेगा तभी ये आइडेंटिटी आपको याद रहेगी, तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, चलो तो फिर हो जाए क्वेश्चन सॉल्व। तो आपके पास ये दिया हुआ है limit x tends to zero. ठीक है, पहले मैं एक काम करता हूँ, पहले मैं आपको थोड़ा सा सॉल्व करा देता हूँ। लिमिट एक्स टेंड्स टू, देखो जीरो से लेके बड़ा है, मतलब यदि आपके पास में x tends to zero plus की बात हो गई, limit x tends to zero plus, zero से बड़े हो की बात हो गई, तो जीरो से बड़े में कौन सा रूल लगेगा, ये वाला लगेगा कि sine x upon less than x होगा। ओके, तो साइन एक्स अपॉन एक्स जो होगा वो क्या होगा, वन से कम आएगा। ओके, तो limit x tends to zero यदि बात की जाए जीरो प्लस, तो साइन एक्स अपॉन एक्स की जो वैल्यू होगी वो कितनी आएगी, लेस देन वन। अगर मैं यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर कर देता हूँ तो साइन एक्स अपॉन एक्स का greatest integer limit x tends to zero plus के लिए, जीरो से बड़े के लिए, इसकी वैल्यू वन से कम आ रही है और वन से कम आ रही है मतलब इसका जो ग्रेटेस्ट इंटीजर आएगा वो कितना आएगा, जीरो आएगा। इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना आएगा, जीरो आएगा। ओके, अब देख इसी इसको याद कर लो आप लोग अच्छे से, ठीक है ना, ये रिजल्ट जो है बहुत काम का है। दूसरा देख लो, अगर आपके पास limit x tends to zero minus मतलब जीरो से छोटे के लिए, तो जीरो से छोटे के लिए देखो क्या रिजल्ट बन रहा है। अगर आपके पास जीरो से छोटे के लिए है तो जो आपके पास में साइन एक्स है वो क्या है, एक्स से बड़ा है। साइन एक्स जो है वो क्या है, एक्स से बड़ा है, एक्स से है ना, एक्स की वैल्यू जीरो से छोटे के लिए जो साइन एक्स है वो क्या है, एक्स से बड़ा है। इस तरीके से अगर आप यहाँ पे साइन एक्स अपॉन एक्स कर दोगे, ठीक है, तो साइन एक्स जो है वो क्या है, एक्स से बड़ा है। अगर आप साइन एक्स अपॉन एक्स कर दोगे तो वो क्या आ जाएगा, वन से बड़ा आ जाएगा, ठीक है ना। साइन एक्स अपॉन एक्स कर दोगे तो कितना आ जाएगा, एक मिनट एक मिनट, जीरो से इसके लिए ना, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो जीरो से कम के लिए जो है एक्स छोटा है, साइन एक्स बड़ा है, ठीक है ठीक है ठीक है, तो साइन एक्स अपॉन एक्स जो है it is greater than ओ ओके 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 ओके, इस देखिए यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो रही है। एक्चुअली यहाँ पे x क्या ले रहे हो आप, निगेटिव ले रहे हो ना, तो x की जो है यहाँ पे निगेटिव है, तो निगेटिव होने की वजह से अगर आप यदि डिवाइड करोगे तो साइन एक्स अपॉन जो x हो जाएगा, साइन इनइक्वालिटीज़ के साइन चेंज हो जाएंगे, x अपॉन x हो जाएगा, तो साइन एक्स अपॉन जो x हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, लेस देन वन आ जाएगा, और greatest integer of sine x upon x कितना हो जाएगा आपके पास में, जीरो आ जाएगा। मतलब कुल मिला के ये है कि चाहे आपका लेफ्ट हो या राइट हो, आप याद कर लीजिए लेफ्ट हो या राइट हो दोनों के लिए एक ही फॉर्मेट लगेगा। ओके, लेफ्ट या राइट के लिए दोनों के लिए याद कर लीजिए कि अगर limit x tends to zero plus जो है, अगर आपसे पूछा जाए साइन एक्स अपॉन एक्स क्या होगा तो इसका आंसर भी कितना आया, ज़ीरो। और अगर आपसे पूछा जाए limit x tends to zero minus sine x upon x क्या होगा तो ये भी कितना होगा, ज़ीरो ही होगा। तो कंबाइंडली आप कह सकते हो कि limit x tends to zero sine x upon x की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में, ज़ीरो होगी, ठीक है ना। साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू ज़ीरो होगी। अब याद रखिएगा मेन चीज़ क्या याद रखना है आपको सॉल्व करते समय, अगर सब्जेक्टिव ये क्वेश्चन आता है तो मेनली आपको याद रखना है कि साइन एक्स की जो वैल्यू होती है वो एक्स से छोटी होती है और इस केस में टेन एक्स बड़ा हुआ करता है। बट जब कब, जब एक्स की वैल्यू जीरो से लेके पाई बाई टू के बीच में मूव करती है। दूसरा, दूसरा टेन एक्स सबसे छोटा होता है, टेन एक्स से बड़ा एक्स होता है और एक्स से बड़ा भी साइन एक्स हुआ करता है। कब, जब एक्स नेगेटिव होता है, मतलब एक्स की वैल्यू जो होती है माइनस पाई बाई टू से जीरो के बीच में लाई किया करती है। उस दौरान में जो आपका आएगा एक्स टेन एक्स सबसे छोटा, then उससे greater than is x, then उससे बड़ा जो होगा कितना होगा, साइन एक्स होगा, तो उस कंडीशन में साइन एक्स सबसे ग्रेटर होगा, ठीक है ना। तो जो बाकी के रिजल्ट आप इसी से निकाल सकते हैं। सो this is done. चलिए तो देखिए हमने क्या सीख लिया actually, limit x tends to zero plus sine x upon x equal to zero, limit x tends to zero minus sine x upon x equal to zero. मतलब दोनों को कंबाइन करके देखा जाए तो साइन एक्स अपॉन एक्स की GREATEST INTEGER FUNCTION की जो, अ, आपके पास में जो वैल्यू होती है वो कितनी आती है, लिमिटिंग वैल्यू जो होती है जीरो आती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मतलब मेनली आपको ये थ्योरम याद रखना अगले क्वेश्चन के पहले, ओके, कि अगर आप जीरो से लेके पाई बाई टू में देख रहे हैं तो साइन एक्स जो है सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा एक्स, फिर टेन एक्स बड़ा है। और अगर आप माइनस पाई बाई टू से लेके जीरो में देख रहे हैं तो सबसे छोटा टेन एक्स है, फिर उसके बाद एक्स है और सबसे बड़ा क्या है, साइन एक्स है। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया है कि limit x tends to zero tan x upon x हमें फाइंड करना है। तो देखिए कहाँ से क्वेश्चन और उठाएंगे, क्योंकि एक्स टेंड्स टू जीरो मतलब ये वाला आप स्टेटमेंट उठाइए कि टेन एक्स की वैल्यू जो होती है एक्स से बड़ी होती है, तो tan x upon x is greater than one, तो greatest integer of tan x upon x है ना, और limit x tends to zero plus के लिए कितना आएगा, वन आएगा, because ये वन से बड़ा आ रहा था तो GREATEST INTEGER कहाँ पर टूटेगा, इसका वन पर टूटेगा। चलिए अब बैक साइड सॉल्व करते हैं, limit x tends to zero minus tan x upon x. तो देखिए माइनस फाइव बाई टू से ज़ीरो के लिए टेन एक्स जो होता है एक्स से छोटा हुआ करता है तो tan x less than x है तो मैंने इसमें एक्स का डिवाइड कर दिया। अब एक्स क्या एक्चुअली निगेटिव है तो tan x upon x sign change होना है इनइक्वालिटी का क्या हो जाएगा ग्रेटर देन वन तो टेन एक्स अपॉन एक्स जो है ओके कितना आ जाएगा greatest integer tan x upon x का कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। इस तरीके से इसकी वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास वन आ गई। तो कंबाइंडली मैं क्या लिख सकता हूँ कि limit x tends to zero minus tan x upon x equal to limit limit x tends to zero plus tan x upon x equal to whole limit x tends to zero greatest integer tan x upon x जो होगा वो किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल होगा। मतलब GREATEST INTEGER में आपकी चाहे साइन की वैल्यू हो, है ना, साइन की वैल्यू तो आपने देख ली ना, साइन की वैल्यू कितनी आई थी इसके पहले मैंने तो बता दी आपको, ओके। और यहाँ पे टेन की वैल्यू कितनी आ रही है आपके पास में, वन आ रही है, ठीक है। टेन की वैल्यू कितनी आ रही है, टेन एक्स अपॉन एक्स कर दो, ओके। तो चाहे प्लस में करो चाहे आप माइनस में करो, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है, ठीक है। क्लियर हो गया ये कंसेप्ट, चलिए डन। चलिए देखिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन नोट करिए, limit x tends to zero sine x upon modulus of x का GREATEST INTEGER कंप्लीट का लगाना आपको। ये क्वेश्चन देखिए, तो सबसे पहले राइट हैंड लिमिट में निकालता हूँ इसमें, तो right hand limit limit x tends to zero sine of zero plus h upon zero plus h, तो देखिए ऊपर भी साइन एच हो गया और नीचे भी साइन एच हो गया है। आपको पता है कि साइन एच अपॉन एच जो आता है वो कितना आता है, हमेशा हर हालत में एक से कम हुआ करता है। क्यों हुआ करता है? क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि आपके पास h ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए जो हुआ करता है साइन ऑफ h है ना, ऑलवेज लेस देन h हुआ करता है, ठीक है ना। तो sine of h upon h जो होता है ऑलवेज लेस देन वन होता है, और अगर आप greater than less than one का अगर आप GREATEST INTEGER ले लोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो पहला पार्ट आपके पास में कितना आ चुका है, जीरो आ चुका है। चलिए अब देखिए सेकेंड पार्ट में चलते हैं। जब R H L L H L निकालते हैं हम, तो एल एच एल के लिए क्या करते हैं, limit h tends to zero और और एक्स की जगह क्या पुट करते हैं, zero minus h, okay, zero minus h upon mod of zero minus h. देखिए माइनस एच खुद में निगेटिव है तो उसको पॉजिटिव बना लेके मॉडुलस क्या दे देगा, माइनस देगा, माइनस माइनस प्लस हो गया, ऊपर कितना आ गया, minus sine h upon h. अभी आपको पता है minus sine h upon h जो होता है वो कितना हुआ करता है, वो एक से कम होता है, ओके, एक से कम मतलब एक से कम मतलब minus zero point nine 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 इस तरीके से, zero point zero nine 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 इस तरीके से। तो यदि इसका मैं GREATEST INTEGER निकालूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, इसका GREATEST INTEGER मेरे पास इस बार माइनस वन आएगा। तो हम देख रहे हैं कि इसकी दाईं सीमा कितनी है, left hand right hand limit कितनी आ रही है, ज़ीरो, और इसकी जो लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आ रही है, माइनस वन। इस तरीके से यहाँ पर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी, so limit does not exist मतलब सीमा का अस्तित्व नहीं होगा। Okay, so correct answer is limit does not exist, done. So दोस्तों ये थी आज हमारी स्पेशल क्लासेस जिसमें हमने आपको मेनली जो function कवर कराए, कौन कौन से function कवर कराए देख लीजिए, मैं यहाँ लिख देता हूँ। सबसे पहले मैंने आपको GREATEST INTEGER function cover कराया, देन मैंने आपको इसमें आपको कैसे FRACTIONALPART function पूरे कवर कराए और इनकी सारी प्रॉपर्टीज़ मैंने डिस्कस कर दी है। तो चलिए आज के लेक्चर को यहीं पर विराम देते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।